जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश, इसका नाम है Realme C25, इसका नाम है नार्जो 20 नहीं 30, एक्चुअली 30A। अब यहाँ पर मेरे पास ये फ़ोन आ गया, प्राइस देखना था मुझे क्या है। आजकल फ़ोन इतने आ रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है कि मैं नौकरी कर रहा हूँ अपने ही चैनल पे <laughs> मतलब सुबह नौ के रात के दस बजे तक लगे हुए हैं और इतने फ़ोन आ रहे हैं कुछ ब्रांड के, तो ऐसा लगता है डेडिकेटेड चैनल बना देना चाहिए हर ब्रांड के लिए। वैसे हम लोग कह तो देते हैं, लेकिन फ़ोन ना आए तो फिर वीडियो क्या देंगे, <laughs> दिमाग लगाना पड़ता है ज़्यादा फिर। लेकिन हाँ खैर वापस आ जाते हैं फ़ोन के ऊपर। तो रियलमी का जो ये फ़ोन है ना, इसके अंदर अगर Unboxing की बात करें, क्विक सा बताता हूँ आपको। एक फ़ोन मिलेगा, जैसी बात है फ़ोन के साथ आपको एटीन वोल्ट का चार्जर और एक टाइप सी केबल, बाकी बॉक्स में कोई बैक कवर वगैरह नहीं दिया गया है। तो कुछ ऐसा सा है ये फ़ोन। थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है, पता है क्या क्या कंफ्यूजन आती है। पहले तो अगर आप नए चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, क्योंकि इससे कंफ्यूजन हो जाती है कि हम लोग वन मिलियन पे नहीं पहुंच रहे हैं <laughs> तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करो। और दूसरी बात यह है, अगर हम बात करें इस फ़ोन की, 464 का प्राइस है दस हज़ार रुपये, फोर वन ट्वेंटी एट का प्राइस है ग्यारह हज़ार रुपये, L P D D R four X RAM, वही E M C storage, processor दे दिया यहाँ पर मीडियाटेक का जी सेवेंटी प्रोसेसर है। अब ये प्रोसेसर की बात करूँ तो आपको दस हज़ार रुपये के फ़ोन के हिसाब से बात करें आपके सारे टास्क आराम से कर लेगा। हाँ, गेमिंग वगैरह भी अगर आप करना चाहते हो तो सारे के सारे सेंसर दे रखे हैं इस फोन के अंदर, जायरोस्कोप वगैरह। आप बेसिक नॉर्मल गेमिंग लेके चलो। अब मैं यहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले करके दिखा देता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप call of duty pro level बन जाओगे, लेकिन यहाँ पर हर चीज़ प्राइस के हिसाब से देखा जाता है और बजट फ़ोन की एक अलग डिमांड होती है। तो बजट फ़ोन में ब्रांड्स नॉर्मली battery पे टारगेट करते हैं, तो यहाँ पे छः हज़ार एम एच की battery है। बड़ी डिस्प्ले के टारगेट करते हैं तो थोड़ा सा बड़े साइज़ का डिस्प्ले। और डिस्प्ले क्वालिटी की अगर बात करें ना, तो यहाँ पर व्यू एंगल अगर मतलब साइड से देखोगे तो आप ऐसा कोई ज़्यादा दिक्कत देखने को नहीं मिलती इस रेट में नॉर्मली जो मिलते हैं। लेकिन हाँ, इस रेट में एक शिकायत है कि इस रेट में भाई full H D plus display आराम से मिलने लग गए हैं, कई सारे ब्रांड देते हैं, लेकिन इन्होंने एक एच डी प्लस डिस्प्ले दिया है, तो ये इसका एक डाउन साइड है। अब इसकी वजह से कंफ्यूजन क्या, अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर रियलमी का सी फिफ्टीन जो है, प्रोसेसर की बात साइड में रखते हैं, सेम डिजाइन के साथ ऑलमोस्ट सब कुछ सेम सा है, थोड़ा सा बदल दिया यहाँ पे बैक पैटर्न। उसके बाद आ जाता है यहाँ पे सी ट्वेंटी फाइव। ये जो फोन है ये मैच करता है रियलमी के narzo 30A से, सिमिलर टाइप, बस बैक में पैटर्न चेंज कर दिया है, similar camera design, similar type of thickness, similar यहाँ पे आपको नीचे टाइप सी पोर्ट वगैरह मिलता है। दोनों में यहाँ पे कोई सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक नहीं है और ये दोनों इतने ज़्यादा सिमिलर है ना, आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। इसका सिम कार्ड ट्रे अगर मैं इसमें लगाता हूँ तो ये इसमें लग जाएगा और इसका सिम कार्ड ट्रे इसमें लग जाएगा और कोई डिफरेंस नहीं है। अब ऐसा नहीं कि सिर्फ रियलमी डिज़ाइन को रीब्रांड करता है, बहुत सारे फ़ोन करते हैं, इससे इनका पैसा बचता है, मेहनत कम करनी पड़ती है। और उसके बाद यहाँ पर ये दोनों सिमिलर फ़ोन आ जाते हैं। जैसे आप देख लो दोनों की डिस्प्ले क्वालिटी सेम है, दोनों का व्यू एंगल जो है वो भी सेम है, और यहाँ पे चिन वगैरह जो है ना ये भी सेम है, और कटआउट भी जो है दोनों का वो भी सेम है। एक फ़र्क है कि रियलमी जो सी ट्वेंटी फाइव है ना, ये आता है एंड्रॉयड इलेवन और लेटेस्ट कलर ओ एस के साथ, I mean Realme O S के साथ। बाद में अपडेट वगैरह से दोनों में सेम हो जाएगा, लेकिन एक एडवांटेज है कि इसको एक लेटेस्ट मिल जाता है, इसको रियलमी सी ट्वेंटी फाइव को। तो इतना ज़्यादा सिमिलर है, दो के दोनों में ही वाइड वाइन एल थ्री मिलता है और सारे ज़रूरी सेंसर्स मिल जाते हैं।
ऐसे में बंदे को कंफ्यूजन तो होना ही होना है। सिर्फ प्रोसेसर को चेंज कर दिया, देखा जाए यहाँ पर जो नार्जो है ना, नार्जो के अंदर आपको मिलता है जी एट्टी फाइव और वहीं पर मिलता है आपको Realme C25 के अंदर जी सेवेंटी। रियल लाइफ में बहुत बड़ा फ़र्क नहीं मिलेगा इस रेट के अकॉर्डिंग, दोनों प्रोसेसर मतलब जस्टिफाइड है। narzo 30A का प्राइस भी सिमिलर है यहाँ पर, बस यहाँ नार्जो में आपको वन ट्वेंटी एट जी बी नहीं मिलता, सी ट्वेंटी फाइव में मिल जाता है वन ट्वेंटी एट और सिक्सटी फोर दोनों। एंड सिंगल स्पीकर मिलता है ना। अगर इसकी क्वालिटी की बात करें,
से बातें करनी है तो नजरें झुका के करे।
ओरिजिनल एक्टर ओरिजिनल ही होते हैं, बाकी सारे खैर। <laughs> अगर स्पीकर की बात करें, सिंगल के हिसाब से नॉर्मल एवरेज स्पीकर है, ट्रेबल ज़्यादा है, बेस कम है। तो ये सिमिलर टाइप के फ़ोन में कंफ्यूजन तो होती है और कई बार हम भी कंफ्यूज होते हैं कि भाई कौन सा रिकमेंड करें। अब जैसे सी ट्वेंटी फाइव के कैमरे की बात करें तो थर्टीन मेगापिक्सल का मेन camera है, चार चार दिखाई दे रहे हैं ना, एक तो फ्लैश है, दो ऐसे मतलब मस्त देखने में लगते हैं, लेकिन मेन camera आपको एक ही लगेगा काम का। क्वालिटी की बात करें तो अच्छी खासी लाइट अगर होगी ना तो वहाँ पर तो अच्छी फोटो क्लिक कर लेगा। जैसे ये वाली देखो आप, इस फोटो को देखो आप, इवन अगर मैं इस और एट मेगापिक्सल का बाय the way selfie है, और अगर मैं यहाँ पे इस आर्टिफिशियल लाइट में क्लिक करूँ तो कुछ ऐसी सी फोटो क्वालिटी मिलती है। इन शॉर्ट अगर इस रेट में बात करें दस हज़ार में, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि इसका camera ऐसा कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सा है या फिर एकदम रद्दी है, लाइक एवरेज camera बोलूँगा मैं। और अगर और बेटर camera चाहिए तो आपको थोड़ा हाथ पैर मारना पड़ जाता है हमेशा, जो महंगे फ़ोन आए ऑफर वगैरह में सस्ते मिल जाए तो। और कॉल रिकॉर्डिंग भाई दो के दोनों में नहीं कर सकते, क्योंकि अभी रियलमी के जो फ़ोन आ रहे हैं सभी में गूगल डायलर आ रहा है। सिर्फ रियलमी क्यों, और भी कई ब्रांड्स हैं, कुछ ही बचे हैं। एक ना ऑप्शन ऐड किया गया रियलमी की तरफ से, just like Realme X seven, realme eight pro, Realme seven pro, सारे घूम फिर के एक जैसे लगते हैं ना, तो ये बजट वाले एक जैसे लगते हैं। कोई भी ब्रांड इसलिए ऐसा करता है क्योंकि ऐसे अलग अलग सीरीज़ के हिसाब से माइंड में आता है। किसी किसी को नार्जो पसंद है वो नार्जो जाके उठा लेगा, किसी को C series पसंद है वो C series जाके उठा लेगा। लेकिन अगर जैसे ही आप इसके वन ट्वेंटी एट जी बी वाले पे जाते हैं ना, जो कि ग्यारह हज़ार का है, तो फिर भाई कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है, जिसमें मैं इसको शायद कहूँगा आपको और ब्रांड्स में अलग अलग तरीके के आप ऑप्शन देख सकते हैं। डिपेंड्स, क्योंकि ग्यारह हज़ार रुपये में आपको आजकल पंच होल डिस्प्ले के साथ साथ ऐसे मस्त फुल एच डी प्लस डिस्प्ले भी मिल जाती है। लेकिन दस हज़ार वाला अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं, लेटेस्ट एंड्रॉयड है और यहाँ पे जो भी है मतलब लेटेस्ट you आई है, एंड रियलमी you आई पहले से इंप्रूव भी हो चुका है। तो ये एक तो it's kind of new phone with old का मसाला मिला जुला के ये था Realme C25। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।